मेरे यम्मी हलो फ्रेंज वेल्कम बैक टो माई चैनल मैं हो नोपूर कैसे हो आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज में शेयर करूंगी मसाला कॉन चाट की रेसिपी यह बहुत ही यम्मी अन हेल्दी भी है खाने में बहुत टेस्टी होता है तो चलिए इसकी रेसिपी अब हम देख लेते हैं तो सबसे पहले मैं कॉन को उबाल लूँगी स्वीट कॉन को इसके लिए मैंने पानी को उबाल लिया है यह फ्रेश कॉन है इसलिए मैं इसे 10 मिनित तक उबालूँगी अगर आप फ्रोजिन कॉन ले रहे हो तो 2-3 मिनित में वह सौप्ट हो जाता है कॉन बॉयल हो गया है अब मैं इसका पानी निकाल लूँगी सबसे पहले मैं इसमें लूँगी बटर फिर मैं इसमें गरम कॉन डालूँगी बटर में अच्छे सी से मिला लूँगी कि बटर मेल्ड हो जाए अब मैं इसमें एट करूँगी चिली फ्लेक्स यह ऑप्शोनल है अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो इसे अब स्कीप भी कर सकते हो एक चोथाई चमच चाट मसाला स्वाद अनुसर नमक मैं ब्लेक सॉल्ट यूज कर रहे हूँ आप चाहो तो नॉर्मल सॉल्ट भी उस कर सकते हो और ओरिगैनो यह बहुत अच्छा लगता है इटेलियन फ्लेवर जैसा स्वाद आते हैं और यह निम्बो का जूस तो फ्रिंस यह हमारा बन गया मसाला कॉर्ण अब मैं इसे जैसे मॉल में हम ऐसे पीपर कप में खाते हैं उसी में सार्प करूंगी कॉर्म चैड बनाने के लिए उबला हुआ कॉर्ण ले लिया उसमें मैं हैट करूंगी थोरी सी बटर और चॉप्ट किया हुआ टमाटर चॉप्ट किया हुआ प्यास चॉप्ट ऊनियन चॉप्ट ग्रीन चिली यह औप्शनल है बच्चो के लिए बना रहे हो तो यह स्कीप भी कर सकते हो चॉप्ट कॉरियंडर लीप्स चाट मसाला सॉल्ट यह ब्लैक सॉल्ट यूज कर रही हूं है तू टेस्ट लेमन जूस और हाप टीस्पून ट्रमेटो सॉस और चिली फ्लेक्स यह भी ऑप्शनल है आप में इन सारे चीजों को अच्छे से मिला लूंगी तो फृंज मेरा कॉर्न चाट एंड प्लेन मसाला कॉर्ण इटलियन फ्लेवर दो नुबन के त्यार है यह बहुत आसानी से आप घर पे बना सकते हो आप मौल में जब जाते हैं यह खाते हैं तो यही चीज आप घर में आसानी से फटाफट बना के खा सकते हो बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना like, comment, share करना and hit bell button for future notification thank you